Hello everyone, welcome to Bank for Success. मेरा नाम है ब्रजेश और आज के इस वीडियो हम लोग Asian Games दो हज़ार अठारह के बारे में डिस्कस करने वाले हैं विथ एक्सपेक्टेड एम सी क्यू। दोस्तों, एशियन गेम्स आपके आने वाले सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। यहाँ से आपके मल्टीपल क्वेश्चंस बनते हैं जिसको कि आपको कवर करना है। जैसे कि आप अगर टाइप्स के क्वेश्चन बात करें तो मेडल के बारे में आपसे पूछ सकते हैं, एशियन गेम्स का लोकेशन से रिलेटेड आपको क्वेश्चन पूछ सकते हैं, या गेम्स के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं रिलेटेड वो आपको जो है क्वेश्चन पूछ सकते हैं। मल्टीपल प्लेयर्स जिन्होंने की मेडल जीता है उनके बारे में आपको डायरेक्टली क्वेश्चन पूछ सकते हैं। तो कई तरह के क्वेश्चन बनते हैं, सभी को हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इसका हम लोग कंप्लीट एनालिसिस करेंगे एंड then question की ओर फॉरवर्ड होंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। आपने अगर बैंक फॉर सक्सेस को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट सब्सक्राइब भी कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल भी ऑन कर लीजिएगा। आगे बढ़ने से पहले थोड़ी जानकारी आपको I B P S P O के लाइव क्लासेस के बारे में देना चाहूंगा। रिसेंटली ओलिव बोर्ड ने I B P S P O का लाइव क्लासेस स्टार्ट किया है। चार सितंबर से बारह अक्टूबर तक ये live classes, free live classes चलेंगे, जिनके माध्यम से कंप्लीट I B P S P O के सिलेबस को डिस्कस किया जाएगा। और जिन भी लोगों को जिन लोगों को कोचिंग इंस्टीट्यूट जो है महंगा पड़ता है वो सभी लोग इन कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं। वन टाइम अपॉर्चुनिटी होगी आपके लिए, तो इसलिए जरूर ज्वाइन कीजिए। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक शेयर कर रखा है, उस लिंक के माध्यम से आपको वेबसाइट पर जानी है, अपने आप को रजिस्टर करना है और then वहां पर आप जो है लाइव क्लासेस के जो प्री रिकॉर्डेड वीडियो है उनको भी देख सकते हैं। और जो नेक्स्ट डेट, जैसे मान लो आप अगले दिन का वीडियो जो है डायरेक्टली उस टाइम पर आप ज्वाइन कर सकते हो। ऑलरेडी शेड्यूल वगैरह भी अवेलेबल है, उन शेड्यूल में ही क्लासेस स्टार्ट होते हैं तो आप ज्वाइन कर सकते हो। ओके, जैसे आपको live practice session, doubt clearing session, concept video, ढेर सारी चीजें प्रोवाइड की जा रही है आपके लिए। कंप्लीट पैकेज जो है फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड किया जा रहा है। सबसे पहले एशियन गेम्स के medal tally की बात करते हैं। medal tally में चाइना सबसे ऊपर रहा है। चाइना ने टोटल एक सौ बत्तीस gold, बानवे silver, पैंसठ bronze and total दो सौ अस्सी मेडल जो है उसने जीते हैं। उसके बाद जापान का नंबर आया। जापान ने भी पचहत्तर gold, छप्पन silver, bronze चौहत्तर एंड then दो सौ पाँच जो है वो टोटल मेडल जीता है। इसी तरह से आपको और भी कंट्रीज के मेडल देखने पड़ेंगे, लेकिन कम चांस बनता है कि सिर्फ फर्स्ट वाले का इंपॉर्टेंट रहेगा। Then आपको डायरेक्टली इंडिया पर चले आना है कि इंडिया ने कितना गोल्ड, कितना सिल्वर और कितना ब्रॉन्ज जीता है, ये इंपॉर्टेंट रहेगा। तो टोटल मेडल जो है इस बार इंडिया ने उनसठ जीते हैं और इंडिया का पोजीशन कितना है वो एट्थ पोजीशन पर इंडिया को इस बार मिला है एशियन गेम्स में। ये अब तक का सबसे अच्छा परफॉर्मेंस रहा है भारत का किसी भी किसी भी इंटरनेशनल लेवल के खेल में। ओके, तो इंडिया का जो है यहां पर देखिए उन्होंने गोल्ड भी पंद्रह के लगभग गोल्ड जीते हैं, सिल्वर चौबीस के लगभग जीते हैं, ब्रॉन्ज मेडल तीस के लगभग है। टोटल कितने मेडल हैं? उनसठ टोटल मेडल इंडिया को मिले हैं, तो ये याद रखिएगा। ओके, एक बात जो है आप अगर देखें तो मैंने देखिए हर जगह लोगो लगाया हुआ है, ऊपर में अगर आप देखें तो लोगो लगाया हुआ है और उस लोगो में मैंने दो सिटी के नाम जो है हर जगह आपको दिए हैं ताकि आप इसको बार बार देखते रहें और बार बार आपको याद रहता रहे कि इस बार जो है ये Asian Games Jakarta, okay, Indonesia के जकार्ता में हुआ था और ये पहली बार हुआ है कि ये दो शहरों में ऑर्गेनाइज किया गया, दो शहरों के दो अलग अलग स्टेडियम में इस बार के खेल ऑर्गेनाइज किए गए थे। तो एक जकार्ता और दूसरा पलेम्बंग, ये दूसरी दूसरी जगह पर भी ऑर्गेनाइज किया गया था। ओके, तो दोनों सिटी में इस बार हुआ है तो दोनों सिटी इंपॉर्टेंट रहेगा। हालांकि जकार्ता ही बोला जा रहा है, लेकिन आपसे अगर एग्जामिनर पूछता है आपको दूसरे शहर के बारे में भी पता होना चाहिए। सम हाईलाइट्स इंपॉर्टेंट है जो कि आपको ध्यान रखने। सबसे पहले the two thousand eighteen Asian Games closing ceremony was held on second September at the Gelora Bung Karno main stadium in Jakarta. अब देखिए क्लोजिंग सेरेमनी और ओपनिंग सेरेमनी इन दोनों के स्टेडियम जो है वो इंपॉर्टेंट होते हैं। ओके, तो क्लोजिंग सेरेमनी का आपको स्टेडियम से रिलेटेड स्टेडियम से रिलेटेड स्टैटिक अवेयरनेस के भी क्वेश्चन बनते हैं, तो वहां से भी आपको यही क्वेश्चन पूछ दिया सकते हैं। तो स्टेडियम का नाम ध्यान रखिएगा। तो इस बार जो है Asian Games two thousand eighteen जो था वो कहां पर हुआ था? जकार्ता में हुआ। ओके, नेक्स्ट एशियन गेम कहां कहां पे होगा? Next Asian game Guangzhou China में होगा, जो जैक मा है। ओके, जैक मा जो अलीबाबा ग्रुप के हेड हैं, आप सभी ने उनका नाम सुना होगा, बहुत बड़े मोटिवेटर भी हैं। तो जैक मा जो है उनका भी जो शहर है वो हेंगजू ही है। ओके, चाइना के हेंगजू शहर से ही वो भी बिलोंग्स करते हैं। तो आपको ये बताने का मकसद यही था कि आप इस शहर को याद रख सकते हो, कि आप उनके नाम से भी कनेक्ट करके जो है इसको याद रख सकते हैं। तो Asian Games two thousand twenty twenty कहां पर होने वाला है? हेंगजू चाइना में होने वाला है। नेक्स्ट है Japanese swimmer Rikako Ikee was announced as the most valuable player of two thousand eighteen Asian Games, और ये पहली महिला बनी है। तो याद रखिएगा Rikako Ikee as a was announced as most valuable player of two thousand eighteen games. Okay, ये जापान की है, जापान की महिला स्विमर है, तो इनको जो है इस बार का मोस्ट वैल्यूएबल प्लेयर घोषित किया गया है, राइकाको इकी। नेक्स्ट आता है आपका मस्कट के बारे में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो मस्कट जो है वो है Bhin Atung and Kaka, represent the eastern central and western region of Indonesia and also strategy speed and strength. आप देख सकते हो तीन है ये, दो एंड तीन, कि तीन इमेज से जो है इस बार का मस्कट तैयार किया गया था। ये आपका मस्कट है। तो ये मस्कट में जो है देखिए तीन चीजें हैं, भीन, अतुंग एंड काका।
ओके, कि तीनों जो है तीन अलग अलग रीजन को रिप्रेजेंट करता है, eastern, central and western region of Indonesia को रिप्रेजेंट करता है। साथ ही साथ तीनों का जो है वो मतलब क्या है, स्ट्रेटजी, स्पीड एंड स्ट्रेंथ को भी ये रिप्रेजेंट करता है। ओके, ये तीनों चीजें इन खेल के लिए रिक्वायर रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए इनको भीन, अतुंग एंड काका जो है वो मस्कट बनाया गया था। India is participating with five sixty five seventy two in thirty six sports. Bharat जो है थर्टी सिक्स स्पोर्ट में पार्टिसिपेट किया और ये भारत का सबसे बड़ा क्रू होगा कि फाइव सेवेंटी टू पार्टिसिपेंट ने जो है उसमें पार्टिसिपेट किया है। It is India eighteenth appearance at the Asian Game. ये भारत का अठारहवां अपीयरेंस है एशियन गेम्स में। Javelin thrower Neeraj Chopra was the flag bearer for India at the opening ceremony of the games. अब देखिए कि भारत की तरफ से फ्लैग बेरर कौन था? Neeraj Chopra जो है ये भारत की तरफ से फ्लैग बेरर थे। आपको Neeraj Chopra के बारे में मल्टीपल चीजें पूछ सकते हैं, Neeraj Chopra के बारे में कौन से खेल खेल से जुड़े हुए हैं, कहाँ से बिलोंग्स करते हैं, ये चीजें आपको इंपॉर्टेंट होती है। ओके, तो ये जेवेलिन थ्रोअर्स हैं और आगे इसके हम लोग इनके मेडल के बारे में पढ़ेंगे तो इनके शहर के बारे में भी हम लोग वहां पर देखेंगे। बस आपको ये ध्यान रखना है कि फ्लैग बेरर जो था ओपनिंग सेरेमनी का जो है फ्लैग बेरर वो Neeraj Chopra, जेवेलिन थ्रोअर Neeraj Chopra को बनाया गया था। ओके, और क्लोजिंग सेरेमनी का हॉकी टीम के कैप्टन रानी रामपाल जो है वो इंडिया के फ्लैग बेरर थी जो क्लोजिंग सेरेमनी था उसमें। ओके, तो सेकंड वाला पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, इसको भी ध्यान में रखना है। India finish the eighteenth Asian Games with sixty sixty nine medals. Sorry for background noise. India finish the eighteenth Asian Games with sixty nine medals which became a highest number of medal in Asian Games since it's participated. They won fifteen gold, twenty four silver and thirty bronze medal. मैंने आपको ऑलरेडी बोला कि भारत का अब तक का सबसे बेहतर परफॉर्मेंस में से माना जाएगा, क्योंकि यहाँ पर भारत ने उनसठ के लगभग मेडल जीते हैं और इन्होंने अपने पुराने जो भी प्रीवियस थे इनके पैंसठ मेडल के, ओके, ये दो हज़ार दस में इन्होंने ग्वांगझू चाइना में परफॉर्म किया था, उसको भी उन्होंने बीट कर दिया है। ओके, तो दो हज़ार चौदह में उनका उस तरह से परफॉर्मेंस नहीं रहा था, लेकिन फिर से दो हज़ार अठारह में जब ये चार साल बाद एक बार गेम होता है, ये भी ध्यान रखना है कि ये गेम हर एक चार साल पर होता है, किसी भी एशियन सिटी में ये कंडक्ट किए जाते हैं। तो जो दो हज़ार दस का परफॉर्मेंस था उसको उन्होंने फिर से रिपीट किया और इस बार प्रीवियस रिकॉर्ड को उन्होंने तोड़ दिया है कि पैंसठ के बजाय यहाँ पर उनसठ मेडल उन्होंने जीते हैं। जो राही सरनोबत है become the first women shooter to win a gold medal at Asian Games. अब देखिए कुछ फर्स्ट टाइम वाले जो है वो आपको ध्यान रखने की कौन कौन पहली महिला बनी है या कौन से पहले महिला, मतलब कौन से गेम्स में कौन फर्स्ट आया हुआ है, ये सब जो है आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो राही सरनोबत, राही सरनोबत कौन से खेल से जुड़ी हुई है? ये जुड़ी हुई है शूटिंग से। ओके, भारत की शूटर है ये, पहली महिला शूटर बनी है जिसने कि गोल्ड मेडल जीता है किसमें? एशियन गेम्स में। हम लोग एशियन गेम्स के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और याद रखना है राही सरनोबत। नेक्स्ट है विनेश फोगाट। आप सभी को ध्यान होगा दंगल मूवी, उसमें Geeta, Babita and then Vinesh. ये जो आपको चार सिस्टर्स थी उसमें से विनेश फोगाट जो है, she became the first women wrestler to win a gold medal at Asian Games. इनकी जो सिस्टर थी जो गीता फोगाट थी, वो भारत की पहला महिला बनी थी जिसने कि किसी भी रेसलिंग गेम में गोल्ड मेडल जीता था। और वो कौन सा था? कॉमन गेम्स, जो दिल्ली में दिल्ली कॉमन गेम्स में पहली महिला बनकर निकली थी, पहली महिला रेसलर थी जिन्होंने कि मेडल गोल्ड मेडल जीता था। सिमिलरली जो उनकी सिस्टर है विनेश फोगाट, ये भी अब पहली महिला बन चुकी है, first women wrestler to win a gold medal at Asian Games. Asian Games में जो है जीतने की पहली महिला भारत की ओर से ये बनी है। नेक्स्ट है, और आपने अगर डायलॉग भी सुना होगा तो गोल्ड तो गोल्ड होता है, छोड़ा लाए छोड़ी लाए। ओके, ये इसलिए होता है कि आप इन चीजों से भी इनको ध्यान में रख सकते हो। नेक्स्ट है India women medals in badminton, sorry India won women's won medals in women badminton for the first time. P V Sindhu को सिल्वर मिला और साइना, इस बार जो है वुमेन बैडमिंटन में इंडिया को दो मेडल मिले हुए हैं, पीवी सिंधु को सिल्वर मेडल एंड साइना नेहवाल को ब्रॉन्ज मेडल मिला है। ओके, तो ध्यान रखिएगा। और बैडमिंटन में ये पहला मेडल है भारत का। ओके, पहला सिल्वर मेडल एंड पहला ब्रॉन्ज मेडल भारत को मिला है ये। Neeraj Chopra, अभी अभी हम लोग बात कर रहे थे इंडिया के ये फ्लैग फ्लैग बेयरर थे ओपनिंग सेरेमनी के लिए। Neeraj Chopra gold medal in javelin throw and Swapna Barman gold medal in heptathlon were the first for India in these events. कि जेवलाइन थ्रो और दूसरा हेप्टे हेप्टाथलॉन में जो है भारत का ये पहला मेडल था। तो ध्यान रखिएगा Neeraj Chopra ने जो है वो गोल्ड मेडल जीता जेवलाइन थ्रो में और दूसरा कौन है, Swapna Barman. दोनों का नाम आपको ध्यान रखना है। जितने भी ये मेडलिस्ट हैं पॉपुलर वाले हैं, यही सब आपको पूछे जाते हैं। आपको जितने भी पॉपुलर नाम्स हैं उन्हीं के रिलेटेड क्वेश्चन जनरली पूछे जाते हैं। और ये मेरा एक्सपीरियंस रहा है कि मोस्ट ऑफ the times मैंने यही देखा है। नेक्स्ट है India won its first medal in table tennis, bronze in mixed double and men's team event and sepak takraw. Sepak takraw event जो होता है कि bronze in men's team regular event होती है, उसमें भी भारत ने ये जीता मेडल जीता हुआ है। एक बात और बताना चाहूंगा कि आपको देखिएगा क्वेश्चन भी रहेगा वो मेरे वीडियो से आपको डायरेक्टली पूछ दिए जाएंगे, क्योंकि हम लोग वही चीजों को डिस्कस करते हैं जो कि आपको इंपॉर्टेंट होता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है, और मुझे लगता है कि श्योर शॉर्ट क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। तो सेपेक टेकरो जो है, और एक ये kick ball kick volleyball event बोलता है इसको, जो है किक वॉलीबॉल भी बोलते हैं। ओके, ये sport native to South East Asia, ये साउथ ईस्ट एशिया से रिलेटेड इवेंट है, मतलब ये खेल है जो कि एशियन गेम्स में खेला जाता है और इसमें भारत को पहली बार जो है मेडल मिला है। और कौन सा मेडल मिला है? ब्रॉन्ज मेडल मिला है मेंस टीम को। ओके, नेक्स्ट है, अब कुछ लिस्ट ऑफ विनर्स देखेंगे जो कि पॉपुलर विनर्स हैं जिनका कि मीडिया में बार बार नाम लिया गया है और यही विनर से रिलेटेड आपको क्वेश्चन जो है ज़्यादा चांस बनते हैं पूछे जाने के, इसलिए उनको हम लोग डिटेल में देखते हैं। सबसे पहले सौरभ चौधरी, ये भारत के सोलह साल के जो है सौरभ चौधरी, ये सोलह साल के काफ़ी यंग है और इन्होंने भारत के लिए एयर पिस्टल में दस मीटर एयर पिस्टल में भारत के लिए गोल्ड जीता है एशियन मेडल्स में। और इन्होंने रिसेंटली अभी अभी न्यूज में थे क्योंकि new new junior world record इन्होंने क्रिएट किया था I S S S F junior world cup in Suhl Germany. जब सूल जर्मनी में जो है आपको ये I S F world cup हुआ था तो वहां पर भी इन्होंने नया रिकॉर्ड ही वर्ल्ड रिकॉर्ड ही क्रिएट किया था सबसे कम यंग सबसे कम एज वाले शूटर के रूप में। ओके, और ये कहाँ से बिलोंग्स करते हैं? ये उत्तर प्रदेश से बिलोंग्स करते हैं। तो याद रखिएगा स्टेट भी इंपॉर्टेंट होता है कि सौरभ चौधरी उत्तर प्रदेश से बिलोंग्स करते हैं। इन्होंने रिसेंटली जो है वो टेन मीटर एयर पिस्टल में गोल्ड मेडल जीता है एशियन गेम्स में। साथ ही साथ इन्होंने junior new junior world record भी क्रिएट किया था I S S F junior world cup, वो कहां पर कंडक्ट किया था? सूल जर्मनी में क्रिया सॉरी कंडक्ट किया गया था। ओके, नेक्स्ट है राही सरनोबत। राही सरनोबत के बारे में अभी हम लोग बात कर रहे थे। Rahi Sarnobat becomes first Indian women shooter to win Asian Games gold in twenty five metre pistol. कि पच्चीस मीटर पिस्टल एयर पिस्टल वाले में राही सरनोबत जो है वो पहली महिला विमन बनी है जिसने कि एशियन गेम्स में मेडल गोल्ड मेडल जीता है भारत के लिए। अब राही सरनोबत कहाँ से बिलोंग्स करती है? ये महाराष्ट्र से बिलोंग्स करती है। ओके, याद रखिएगा स्टेट इंपॉर्टेंट रहेगा, जितने भी इंपॉर्टेंट मेडलिस्ट हैं जो पॉपुलर मेडलिस्ट बने हैं वो सभी का स्टेट ध्यान रखना आपको। ओके, साथ ही साथ उन्होंने कौन से गेम्स में जीते हैं, कौन से मेडल जीते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा। और ये इवेंट कहाँ पर होता है? जैसे कि मैंने आपको बोला था कि कुछ इवेंट जो है वो जकार्ता में होते हैं और कुछ इवेंट पलेम्बंग में हुए थे। तो ये इवेंट जो इनका इवेंट कंडक्ट हुआ था वो पलेम्बंग में कंडक्ट किया गया था। नेक्स्ट है Tajinderpal Singh. Tajinderpal Singh नाम से ही समझ में आ रहा है, ये आपको पंजाब से बिलोंग्स करते हैं और ये पंजाब से बिलोंग्स करने के साथ साथ इन्होंने कौन सा मेडल जीता है? मेंस शॉर्ट पुट थ्रो। जो शॉर्ट पुट थ्रो होता है उसमें इन्होंने जो है इन्होंने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट है Swapna Barman. इसके बारे में हम लोग बात करते हैं। Swapna Barman वेस्ट बंगाल से बिलोंग्स करती है और इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है वुमेन्स हेप्टाथलॉन इवेंट में। Okay, with a score of six six thousand twenty six. She has won the first gold medal for India in the women's heptathlon event at the Asian Games. वो पहली महिला बनी जिसने कि भारत के गोल्ड मेडल जीता है। नेक्स्ट आपका मंजीत सिंह। मंजीत सिंह हरियाणा से बिलोंग्स करते हैं। Won gold medal in the men's eight hundred metre race event by finishing the race in one forty six point fifteen minutes. Okay, कि इतने टाइम में उन्होंने रेस को फिनिश किया था। अठारह सौ मीटर वाले रेस में इन्होंने भारत के लिए गोल्ड मेडल जीता। और ये कहाँ से बिलोंग्स करते हैं? ये हरियाणा से बिलोंग्स करते हैं। और एक है जिनसन जिन्स, जिनसन जॉनसन, इन्होंने जो है सिल्वर मेडल जीता है। तो उसके बारे में भी आप ध्यान रख सकते हो कि आठ मीटर वाले रेस में जिनसन जॉनसन ने सिल्वर मेडल जीता सेम इवेंट में।
इससे पहले एथलीट रंजीत सिंह जो थे and Kulwant Singh won gold medal and silver in this event during nineteen fifty one Asian Games which is known as first Asian Games held in New Delhi. कि उन्नीस सौ इक्यावन में जब भारत में ये फर्स्ट एशियन गेम्स कंडक्ट किया था तो वहां पर जो है रंजीत सिंह एंड कुलवंत सिंह ने भारत के लिए गोल्ड एंड सिल्वर जीता था। और उसके बाद ये अठारह सौ मीटर वाले में ये मंजीत सिंह एंड जिनसन जॉनसन ही बने हैं जिन्होंने कि भारत को मेडल दिलाया। सॉरी, जो रंजीत सिंह बने उन्होंने भारत को गोल्ड मेडल दिलाया है। सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा ये dutee chand एंड Hima Das. दोस्तों ये काफी ज्यादा पॉपुलर हो चुके हैं, ये काफी ज्यादा न्यूज में, इस पर मुझे चांस बन रहा है कि क्वेश्चन पूछे जाएंगे। dutee chand ने जो है इन्होंने दो मेडल जीता है, ओके, लेकिन इनका जो सबसे इंपॉर्टेंट रहेगा वो हंड्रेड मीटर वाला रहेगा जहां पर कि इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। She won two silver medals in her maiden Asian Games. The twenty two year old sprinter clean the silver each in the women racing. Okay, the Odisha government has announced a cash award of rupees one point five crore. ये उड़ीसा से उड़ीसा से बिलोंग्स करती है और उड़ीसा गवर्नमेंट ने इनको वन पॉइंट फाइव करोड़ का अवार्ड भी, कैश अवार्ड भी घोषित किया इनके लिए। इन्होंने दो मेडल जीते, हंड्रेड मीटर रेस और टू हंड्रेड मीटर रेस, दोनों में मेडल इन्होंने जीता है। नेक्स्ट है Hima Das. आप सभी को पता होगा कि ये भी जो है भारत की दूसरी पीटी उषा के नाम से इनको जाना जा रहा है, मतलब इनको पॉपुलर हो रही है ये। तो Hima Das ने भारत को चार सौ मीटर वाले गेम्स में सिल्वर मेडल दिलाया है और ये असम से बिलोंग्स करती है। ओके, ये eighteen years old girl is from Assam. और इन्होंने रिसेंटली जो है जब under twenty athletics junior championship हुआ था तो वहां पर भी जो है कि इन्होंने चार सौ मीटर वाले में गोल्ड जीता था भारत के लिए। ओके, जो under twenty athletics junior championship हुआ था ताम्पड़े में फिनलैंड में, वहां पर उन्होंने गोल्ड मेडल जीतकर जो है पूरा का पूरा सनसनी फैला दिया था और उसके बाद वो काफी पॉपुलर हो गई थी। तो आपको याद रखना है Hima Das, इन्होंने जो है सिल्वर जीता है। इससे पहले इनको प्रीवियस एथलेटिक्स का जो है जो इन्होंने जूनियर चैंपियनशिप में जो जीता था वो भी आपको ध्यान रखना है और ये कहाँ से बिलोंग्स करती है वो भी आपको ध्यान रखना है। अब देखिए list of Indian gold medalist already मैंने ढेर सारे डिस्कस कर रखे हैं, लेकिन इसमें से अभी भी कुछ बचा हुआ है। जैसे बजरंग पुनिया रेसलिंग से बिलोंग्स करते हैं, काफी पॉपुलर है। विघ्नेश फोगात रेसलिंग से बिलोंग्स करते हैं। सौरभ चौधरी अभी मैंने बोला आपको शूटिंग से बिलोंग्स करते हैं। रानी सरनोबत ये जो है महाराष्ट्र से हैं और इन्होंने शूटिंग में जो है गोल्ड मेडल जीता है। उसके बाद आपको रोइंग जो होती है ये एक टीम इवेंट होती है, इसमें सवर्ण सिंह, दत्तू भवन बोकनाल बोकनाल, ओम प्रकाश, सुखमीत सिंह ये सभी मिलकर जो है रोइंग में भारत को गोल्ड मेडल दिलाया इन्होंने। रोहन बोपन्ना, दिवजीत सरन ये लॉन टेनिस में भारत को उन्होंने इस बार गोल्ड मेडल दिलाया है। याद रखिएगा रोहन बोपन्ना के साथ दिवजीत सरन है। नेक्स्ट है Tajinderpal Singh Toor athletics से है, मैंने अभी डिस्कस किया था। Neeraj Chopra के बारे में मैंने बोला आपको। मंजीत सिंह, अरपिंदर सिंह एथलेटिक्स से है। उसके आपको Swapna Barman एथलेटिक्स से है, जिनसन जॉनसन एथलेटिक्स से है, जिन्होंने कि भारत को मेडल दिलाया। मैंने आपको बोला ना भाई कि मंजीत सिंह एंड जिनसन जॉनसन आठ सौ मीटर वाले रेस में भारत को उन्होंने उन्नीस सौ इक्यावन के बाद दो हज़ार अठारह में जाकर जो है भारत को गोल्ड और सिल्वर दोनों ने आठ सौ मीटर वाले रेस में दोनों चीज मिले हैं भारत को। और कौन से दिलाया है? मंजीत सिंह ने दिलाया है। ओके, और दूसरा किससे था? जिनसन जॉनसन। लेकिन जिनसन जॉनसन ने शायद इन्होंने जो है गोल्ड मेडल भी जीता है, क्योंकि विकिपीडिया से पे लिया गया तो ऑब्वियस सी बात है सही ही होगा। नेक्स्ट है गोल्ड, इन्होंने एथलेटिक्स में एक टीम इवेंट था, इसमें भी गोल्ड मिला भारत को। और अमित पंघाल बॉक्सिंग में भारत को जो है इन्होंने गोल्ड दिलाया। अब देखिए एक मेरे से छूट गया, ये अमित पंघाल, इनके बारे में भी सारा कुछ कवर कर लीजिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगे, इनको जो है आपको ध्यान से कवर कर लेना है। चलिए अब हम लोग क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं, वन बाय वन करके क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं। मोस्ट ऑफ the questions आपको ऑलरेडी पता होगा, जैसे India needed its Asian Games sorry Asia ended its Asian Games campaign campaign with how many gold medals. Obviously बात है पंद्रह गोल्ड मेडल मिले भारत को, टोटल सिक्सटी नाइन मेडल मिले हैं। Who has become the first Indian woman to win a gold medal in shooting at the Asian Games? Shooting मैंने आपको बोला रानी सरनोबत। ओके, तो बी नंबर आंसर होगा, मार्क कीजिए फटाफट। नेक्स्ट है who become the first Indian women wrestler to win a gold medal at the Asian Games? Vinesh Phogat, मैंने आपको कहानी भी सुनाई थी अभी। Which Indian became the first badminton player to win the silver Asian Games, silver medal in Asian Games? मैंने आपको बोला silver P V Sindhu, bronze Saina Nehwal, तो कौन सी होगी? P V Sindhu. Next है who has become the first Indian javelin thrower to win a Asian sorry Asiad Games? Javelin thrower मतलब Neeraj Chopra, और ये फ्लैग बेरर भी थे। ओके, ओपनिंग सेरेमनी में इनको फ्लैग बेरर भी रखा गया था, तो मैं यहाँ पर फ्लैग भी लिख देता हूं, ध्यान रहे। देखिए एक एक चीज को कनेक्ट करके सीखोगे, याद करोगे तभी आपको रहेगा। ऐसा नहीं कि आप फ्लैग बेरर भूल गए भैया, यहाँ तक आते आते जो है ये क्वेश्चन आया तो बस इसी क्वेश्चन के बारे में ध्यान रखना है। हर एक क्वेश्चन को कनेक्ट करके देख पढ़िए तो आपको ज्यादा टाइम तक चीजें याद रहेगी और कम समय भी लगेगा याद करने में। Who is the first Indian to win an Asiad gold in the women's heptathlon event? किसने जो है एशियाड गेम में मतलब वुमेन हेप्टाथलॉन में भारत को मेडल दिलाया है? तो मैंने आपको बार बार बोला है Swapna Barman, ये कहाँ से है? वेस्ट बंगाल से। ओके, ये भी मैंने बताया अभी आपको। नेक्स्ट है who won India first silver medal in kurash at the eighteenth Asia Games in Indonesia? तो ये पिंकी बल्हारा जो है इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है, इसके बारे में भी पढ़ लीजिएगा, इसको मैं भूल गया हूँ, इसको मैंने कवर नहीं किया, इनके बारे में डिटेल ये कहाँ से बिलोंग्स करती है, इनके बारे में और भी चीज़ें आपको अगर अवेलेबल है इंटरनेट से तो वो सर्च करके आप इसको कवर कर लें। Who became the only second singles player to win an Asiad bronze in badminton at eighteenth Asian Games? तो ये जो है साइना नेहवाल, ब्रॉन्ज किसको मिला? साइना नेहवाल को, पीवी सिंधु को सिल्वर।
Which two Indian players won gold in tennis men's double finals at Asian Games? मैंने आपको बताया था दिविज शरण एंड रोहन बोपन्ना। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी नंबर हो जाएगा। Which nation won gold in women's kabaddi final Asian Games? ऐसा पहली बार हुआ है जबकि भारत को कबड्डी में जो है गोल्ड मिलने के बजाय सिल्वर मिले मेंस में और वुमेन्स में भी। वुमेन्स में ईरान ने जो है इस बार मेडल जीता है और भारत को सिल्वर मेडल से ही संतोष करना पड़ा। ओके, दूसरी बात।